नमस्कार। अगर आपको अपने जीवन में ये पता चल जाए उंगलियों को देख के, भाई कोई भी ज्योतिषी है, किसी के सामने आदमी जाता है, अगर सही मायने में हस्तरेखा का ज्ञान है उसको, वो सबसे पहले विचार करता है, आपकी उंगलियां देखता है, उंगलियों को देखता है, उसके बाद फिर अंदर हाथ में जाता है। अगर उंगलियों को देख के आपका, आपको पता चल जाए कि जीवन में कितना सफल होंगे या जीवन में कितना संघर्ष करना पड़ेगा या फिर जीवन में कितना आपके पास धन होगा, उंगलियों से देख के बताया जा सकता है। रेखा तो बाद में है। यही वीडियो लेके मैं उपस्थित हुआ हूं। कुछ ऐसी चीजें मैं आपको बताऊंगा, बड़ी रोचक हैं और आसानी से एक बार में आप मेरी अगर पूरा वीडियो देखते हैं आराम से समझ जाएंगे, आपको लिखना नहीं पड़ेगा। उंगलियों पे आज हम बात करेंगे, उंगलियां बताएंगी कि जीवन में कितना संघर्ष रहेगा या कितनी आसानी से आप सफलता पा जाएंगे। इससे संबंधित कुछ संकेत उंगलियों में आज मैं बताऊंगा और कुछ धन की रेखाएं भी बताएंगे। देखिए शुरुआत करते हैं बिंदुवार, एक एक बिंदु करके ध्यान से समझिएगा। उंगलियां अगर आपकी जो है मुलायम है, बहुत ज़्यादा कड़ी नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा पिलपिली नहीं है, पिलपिली मतलब दबाया उठने में भी समय लग रहा है, अगर पिलपिली नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा कड़ी नहीं है और थोड़ा सा गुलाबीपन है, तो ऐसे में कहा जाएगा ये सौभाग्य की निशानी है, ये सौभाग्य को दिखाता है। उंगलियां टेढ़ी मेढ़ी से हैं, मोटी हैं, बहुत पतली हैं, ठीक है, या फिर बहुत पतली हैं, या फिर उसमें बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है, ऐसे में भी कहा जाएगा लाइफ में थोड़ा संघर्ष। देखिए यहां पर मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप धन नहीं कमाएंगे, लेकिन वो धन बचेगा नहीं और थोड़ा सा संघर्ष भी करना पड़ेगा। परिवार का और अपने स्वास्थ्य का, शारीरिक ऊर्जा में कमी भी करता है जब उंगलियों में काफ़ी ज़्यादा गैप आ रहा हो या उंगलियां बहुत ज़्यादा मोटी होके गैप हो या उंगलियां बहुत ज़्यादा पतली और टेढ़ी मेढ़ी होके जो है गैप हो, तो शारीरिक ऊर्जा में भी ये कमी करता है। एक बहुत अच्छी बात बताता हूँ, ये उंगलियों के पीछे का हिस्सा है, इस जगह पे झुर्रियाँ बहुत आती हों। झुर्रियाँ थोड़ा मोड़ा तो सबका होता है, आपको अपने देख के आसानी से समझ में आ जाएगा नहीं ज़्यादा है। अगर इस जगह पे झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा है तो ऐसे लोगों को भोजन बड़ा संतुलित करना चाहिए, अपने खान पान, अपने पेट का विशेष ध्यान रखना चाहिए। ये पेट की समस्या को दिखाता है। जब भी ऐसे लोगों का, जिन लोगों का भी पेट गड़बड़ रहता है, उनके झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा होंगी। उंगलियों के पीछे गांठ, ठीक है, गांठ, ये गांठ हो गई, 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 मतलब ये गांठ वाला हिस्सा है ना, जैसे ये है, ये, ये है, ये है, ये जहाँ से उंगली मुड़ती है, अगर ये बहुत ज़्यादा काला है, ये आपका बहुत ज़्यादा काला है इसके मुकाबले, मतलब इतनी दूरी पे काला ज़्यादा हो रहा है, ऊपर नीचे उस हिसाब से कालापन नहीं है। अब धूप से हो जाए तो एक अलग विषय हो गया, एक सामान्य जो है थोड़ा मोड़ा धूप से तो होता ही होता है कि मोटरसाइकिल चला रहे हैं तो ये सब कवर है, ये जो है धूप में आ गया। अगर सामान्य से ज़्यादा है तो भी कहा जाता है कि लाइफ में व्यक्ति को स्ट्रगल करना पड़ेगा, मिलेगा एक अलग विषय है, लेकिन कुछ भी समय पे नहीं मिलेगा। ऐसे लोग अगर कहा जाए आधी उम्र तक का मतलब 42 साल की आयु तक अगर कहा जाए कहीं ना कहीं संघर्ष करते रहते हैं, धीरे धीरे उसके बाद जो है चीज़ें बढ़ती जाती हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहूँगा मैं कि 42 साल से पहले कुछ संघर्ष की मियाद मैंने कही है। लापरवाही बहुत करते हैं अगर इस जगह पे कालापन हो। समय का चुनाव, समय को व्यर्थ के कामों में कहीं ना कहीं गंवाते हैं। समय का चुनाव आपको ध्यान रखना है, समय अपना जीवन में एक शेड्यूल के हिसाब से चलेंगे ज़्यादा अच्छा, अपने समय की अहमियत रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। उंगली जिन लोगों की पतली है, उंगलियां बहुत पतली पतली सी हैं और लंबी लंबी सी हैं और मुलायम मुलायम से हैं, ये अच्छा है, ये तीक्ष्ण बुद्धि को दिखाता है, ये तेज बुद्धिमान या बुद्धिमान लोगों को दिखाता है। अपनी बुद्धि अपने विवेक से ऐसे लोग सफल होते हैं। वाणी के सहारे अपना रास्ता बनाते हैं। जिन लोगों की उंगलियां बहुत मोटी मोटी सी हैं, बहुत मोटी मोटी सी और छोटी छोटी सी हैं, ठीक है, मोटी है छोटी है, जीवन की शुरुआत में तो धन आता है, मोटी है और छोटी है गदेली के मुकाबले। ध्यान रखिएगा, गदेली के भाई सबका ये हिस्सा ज़्यादातर लोगों का लंबा होता है, ये हिस्सा छोटा होता है, लेकिन गदेली के मुकाबले कुछ ज़्यादा ही छोटा है और उसके बाद उंगलियां बहुत मोटी मोटी हो रही हैं। ऐसे में कहा जाएगा अपनी गलतियों के कारण अपनी चीज़ों का नुकसान कर लेते हैं। जीवन का शुरुआती दौर अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं ठीक है, लेकिन जैसे जैसे आयु बढ़ती है सावधानी ऐसे लोगों को रखनी चाहिए। उंगलियां अगर टेढ़ी मेढ़ी जिन लोगों की होती है वो कमज़ोर इच्छा शक्ति को भी दिखाती है। अगर टेढ़ी मेढ़ी सी हैं, मतलब टेढ़ी मेढ़ी सी होती नहीं उंगलियां, ये ये इस टाइप से हो, मतलब बहुत सारे हाथों में मैंने देखी है कि टेढ़ी मेढ़ी सी उंगलियां होती हैं। कमज़ोर इच्छा शक्ति को भी दिखाता है। ऐसे लोगों को संकल्प के साथ ही काम करना चाहिए। संकल्प, मैं ये काम करके रहूँगा। अब ये नहीं कि डकैती डालने जा रहा है कि मैं डक, ऐसा नहीं, अच्छे कामों में, ठीक है, मैं ये काम, मैं, मुझे ये काम करना है, मुझे ये शाम तक जो है इतना काम करके ही देना है। बहुत सारे लोगों की उंगलियां बहुत पीछे, थोड़ा मोड़ा तो सामान्य सी बात है, बहुत पीछे तक चली जाती हैं, ठीक है, ये ये हिस्सा बहुत पीछे तक चला जाता है। धन के लिए सामान्य है, पैसे के लिए सामान्य है, जीवन में सुख नहीं मिले पाते और अपने काम से कभी भी संतुष्ट नहीं हो पाते ऐसे लोग।
आपके हाथ में है जो भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा जो भी उंगलियों से संबंधित अगर आपके हाथ में है तो। उंगलियां बहुत छोटी हैं उसके बाद गैप आ रहा है, छोटी छोटी सी उंगलियां हैं उसके बाद गैप आ रहा है। धन कभी भी नहीं रुकेगा। गैप आना आने का मतलब ही होता है अगर गैप पांचों में आ रहा है तो धन नहीं रुकेगा, एक में आ रहा है कम, दो में आ रहा है ज़्यादा, तीन में आ रहा है उससे ज़्यादा, धन कभी भी नहीं रुकेगा। अगर छोटी है उसके बाद गैप भी आ रहा है। ठोकर जीवन में बहुत खाते हैं ऐसे लोग, उंगलियां मोटी हैं, छोटी हैं और गैप आने का मतलब हो गया ठोकर भी खाते हैं। साझेदारी में काम कभी भी नहीं करना चाहिए, कर्ज लेन देन में बहुत सावधान रह के चलना चाहिए। उंगलियों पे गांठ, ये होता नहीं, जब छुएंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। अगर गांठ है और छूने में समझ में आ रही गांठ है, हाँ गांठ है, ऐसे में कहा जाएगा ये अच्छा है। ऐसे लोग व्यवहारिक होते हैं, ऐसे लोग अगर कहा जाए अपने व्यवहार से कहीं ना कहीं समाज में प्रतिष्ठित होते हैं। ये नाम और प्रतिष्ठा को भी ये इंगित करता है, ये स्थिति अगर कहा जाए तो नाम और प्रतिष्ठा। अगर उंगलियों में गांठ दिखती है, उंगलियों में गांठ दिखती है, मतलब ऐसे करेंगे तो हल्का हल्का सा जो है आपको दिखेगा, बहुत ज़्यादा भारी तो नहीं, हल्का हल्का सा आपको दिख रही है, खराब नहीं, बहुत अच्छा ही है। बहुत ज़्यादा अगर बाहर निकल आ रही बहुत ख़राब है कि उंगली ये पतली हो रही है, ये बहुत चौड़ी हो रही है, खराब है। हल्का हल्का सा गांठ दिख रही है, ऐसे में कहा जाएगा ये ऊर्जा को भी दिखाता है। ज़्यादा निकलेगी तो ऊर्जा नहीं रहेगी, कहीं ना कहीं जीवन संघर्ष में निकल जाएगा। दूसरों के कार्यों के चक्कर में अपनी चीज़ों का नुकसान, ऐसे लोगों को संगत विशेष ध्यान रखना चाहिए, बाकी कहीं खराब नहीं है। संगत का ध्यान रखिए, कार्य का ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। समस्याओं से निकलने की क्षमता को भी ये इंगित करता है। उंगलियों की शुरुआत में, ये है शुरुआत, ये शुरुआत में अगर गांठ आ रही है इस जगह पे, ऐसे में भी ये कहा जाएगा कि थोड़ा सा अस्थिरता को दिखाता है। ऐसे लोगों को जीवन अगर कहा जाए संयमित चलना चाहिए, स्थिरता ये कम होने देता है, स्थिर व्यक्ति को कहीं ना कहीं कम होने देता है। बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जिनके हाथ में पीछे की तरफ बाल होते हैं, भले वो वैक्स करके निकाल दें वो एक अलग विषय है, परमात्मा ने दिया है, मान लीजिए पीछे की तरफ बाल हैं, ठीक है। महिलाओं के हाथ में थोड़ा मोड़ा यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, तो नाम नॉर्मल सी बात है। अगर इस टाइप इस इधर जो है पीछे की तरफ जो है बाल है, अपने मन का विशेष ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। झगड़े झंझट वाद विवाद से अपने आप को परिवार से बचा के चलिए। अपने क्रोध पे नियंत्रण, खूब क्रोधी होती हैं, क्रोध तो बिल्कुल भरा होता है। अगर यही चीज पुरुषों में है, अगर बहुत सारे बाल हैं तो आप देखेंगे विनम्र होंगे, लेकिन गुस्सैल भी बहुत होंगे, गुस्सा बिल्कुल, लेकिन शांत, अपने काम से मतलब रखेंगे, कम बोलेंगे, घर परिवार का ध्यान रखने वाले ऐसे लोग होते हैं। रिश्तों में अगर कहा जाए लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतते और कहीं ना कहीं अपने जीवन में समय को पूर्ण रूप से महत्व देते हैं, समय को पूर्ण रूप से महत्व देते हैं। अगर पीछे हाथ में बाल हैं पुरुषों के, अब थोड़ा मोड़ा तो कहीं कहीं होता है, ज़्यादा बाल आ रहे हैं तो अब दो चार रेखाएं मैं बता देता हूं। ये है ये जीवन रेखा, और यहां से दो रेखाएं आपकी जो है चंद्रमा की तरफ जाए। बे, बेहद भावुक, खूब संघर्ष करेंगे उसके बाद सफलता मिलेगी। भावुकता इनके अंदर बहुत होती है, उधार मत दिया करिए, वापस नहीं मिलेगा। पत्नी का ध्यान रखा करिए। अगर विदेश की सोच रहे हैं, विदेश जाने की सोच रहे हैं, उसके लिए अच्छा है। ऐसे लोग ट्रैवलिंग बहुत करते हैं और ट्रैवलिंग को कहीं ना कहीं पसंद करते हैं, ठीक है, ट्रैवलिंग को कहीं ना कहीं पसंद करते हैं। बहुत सारे लोगों के हाथ में इस जगह पे दो तीन रेखाएं, चार रेखाएं होती हैं, जहां से बुद्ध की उंगली जो है निकलती है, सीधी सीधी सी रेखा। दिमाग बहुत तेज होता है, दूसरों पे अगर कहा जाए आश्रित ऐसे लोग हो जाते हैं जिसके कारण थोड़ा मोड़ा नुकसान को भी दिखाता है। धन के लिए, काम के लिए अच्छा है। एक बात वहीं पे ये भी कहा जाएगा, पार्टनरशिप में कोई भी कार्य मत करा करिए, उसके लिए ये खराब है। बाकी उंगलियों से संबंधित बहुत अहम जानकारी मैंने आपको दी है, आपको किताबों में या यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। ये वही है ना, गुरु चेला गुरु चेला। अगले वीडियो में अपना अनुभव जरूर शेयर करिएगा। जो भी चीज़ें मैंने बताई, आपके हाथ में जो भी चीज़ें हैं उसको कमेंट बॉक्स में, जो भी है अच्छा खराब जो भी है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।